Hello everyone, welcome to my channel ThecarMan. आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए स्पेशल है जिन लोगों के पास एक फर्स्ट या फिर सेकंड जनरेशन fortuner है और जो लोग प्लानिंग कर रहे हैं अपना पुराना fortuner को थर्ड जनरेशन या फिर legender पे कन्वर्ट करवाने का। स्पेशली जो लोग दिल्ली एनसीआर में रहते हैं और दिल्ली एनसीआर में जिन लोगों के पास पुराना फर्स्ट या फिर सेकंड जनरेशन fortuner है और जो लोग प्लानिंग कर रहे हैं उस fortuner को कन्वर्ट करने का, तो उनके लिए तो ये वीडियो और भी ज़्यादा स्पेशल है। क्योंकि गाइस आप लोगों ने दिल्ली एनसीआर में लगा हुआ एक नया रूल को देखा ही होगा कि दिल्ली एनसीआर में जो 10 साल पुराना डीजल कार्स है उन कार्स को सीज़ किया जाएगा ड्यू टू एयर पॉल्यूशन, क्योंकि दिल्ली एनसीआर में फिलहाल में बहुत ही ज़्यादा एयर पॉल्यूशन हो रहा है इस पुराने गाड़ियों के लिए। तो फिलहाल पिछले महीने बहुत सारे डीजल कार्स को सीज़ किया गया था, जो डीजल कार्स 10 साल पुराना हो चुका था और अभी भी ये सीजिंग प्रक्रिया चल रहा है। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि जो पुराना फॉर्चूनर्स है फर्स्ट या फिर सेकंड जनरेशन, उनको इस सीजिंग प्रक्रिया से बचाने के लिए जो ओनर्स हैं वो लोग इस गाड़ी को थर्ड जनरेशन या फिर legender में कन्वर्ट कर रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है कि गाड़ी का जो एक्सटीरियर आउटर बॉडी है वो टोटली नया हो रहा है, टोटली मतलब नया दिख रहा है, लेकिन जो इंटरनल चीज़ें हैं जैसे कि इंजन हो गया, चेसिस वगैरह हो गया, वो सब पुराना ही रह रहा है। तो अल्टीमेट जो पॉल्यूशन है वो तो सेम ही कर रहा है गाड़ी, लेकिन आउटर जो बॉडी है वो नया दिख रहा है और गाड़ी बाहर से मतलब अलग दिख रहा है। तो इससे क्या हो रहा है कि जो गाड़ी है वो इनिशियल कुछ कुछ केसेस में तो बच रहा है, लेकिन जब प्रॉपर चेकअप होता है गाड़ी का तब बच नहीं पा रहा है। ठीक ऐसा ही केस हमारे सामने कल एक आया है जहां पर एक पुराना फर्स्ट जनरेशन fortuner को कन्वर्ट किया गया था toyota fortuner नया legender में। आप लोग इस गाड़ी का फोटो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हैं कि ये जो नया legender को मतलब जो पुराना fortuner को legender में बनाया गया था, इसका एलॉय से ही प्रॉपरली समझ आ रहा है, क्योंकि एलॉयज़ को यहाँ पर चेंज नहीं किया गया था, वही पुराना एलॉयज़ ही यहाँ पर दिख रहा है। बाकी legender का जो सी पैनल है या फिर क्वार्टर ग्लास है पीछे का, वो आप लोग देख सकते हैं कैसा है, जहाँ पर ग्लास दिया जाता है। लेकिन ये जो कन्वर्टेड fortuner था, यहाँ पर आप लोग ग्लास के बदले में प्लास्टिक देख सकते हैं, मतलब पूरा सॉलिड फील कर दिया गया है, जहाँ पर कोई भी क्वार्टर ग्लास नहीं था। इसके अलावा आप लोग रियर जो ग्लास है वो भी यहाँ पर देख सकते हैं कैसा है, वो फर्स्ट जनरेशन fortuner जैसा ही है। और ये जो fortuner को कन्वर्ट किया गया था, इस गाड़ी का एज लगभग 12 साल 10 महीना हो चुका था। तो ऐसा ही कुछ केसेस हैं हमारे सामने जहाँ पर पुराना fortuner को जब प्रॉपरली टेस्ट किया गया तब गाड़ी पकड़ा गया, जो गाड़ी मतलब कन्वर्टेड हो चुका था नया वाला में। तो ऐसे ही बहुत लोग फिलहाल में कर रहे हैं कि अपना पुराना fortuner को नया में कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं थर्ड जनरेशन में या फिर legender में। तो आप लोग इस चीज़ को बंद कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं तो लोकल में अपनी गाड़ी को चला सकते हैं, लेकिन दिल्ली एनसीआर में चलाना आपके लिए रिस्क हो सकता है। मैं भी गाड़ी कन्वर्सन वगैरह में इंटरेस्टेड हूँ, लेकिन अब पकड़ा ही जाते हैं तो गाड़ी प्रॉपरली सीज़ हो जाएगा। तो ऐसा चीज़ तो आप लोग नहीं चाहते हैं ना कि आपका गाड़ी पूरा का पूरा चला जाए, तो आपका गाड़ी सीज़ हो ही जाएगा। तो रिस्क लेके क्या फ़ायदा, पुराना गाड़ी को ही चलाए, कन्वर्ट करके भी पैसा खर्च करके अगर शौक है लोकल में चलाने का शौक है तो आप लोग कर सकते हैं, लेकिन ऐसे दिल्ली एनसीआर में ले जाना आपके लिए रिस्क हो सकता है। और पुराना गाड़ी जितना संभव अवॉइड कर सकते हैं वही कीजिए, क्योंकि गाइस एयर पॉल्यूशन भी बहुत होता है पुराना गाड़ी से। तो आप लोग के पास अगर है, आपको रखना है, गाड़ी से प्यार है, तो आप लोग कर सकते हैं कन्वर्सन और लोकल में चला सकते हैं, लेकिन दिल्ली एनसीआर में ले जाएंगे तो आप लोग के सीज होने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। ऐसा ही कुछ बात है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर से एक लाइक कर देना, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए एक मतलब इंटेंशन क्रिएट करने वाला वीडियो था, क्योंकि गाइस बहुत लोग ये कर रहे हैं और बहुत लोग को ये चीज़ पता ही नहीं था। तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखिए और आप लोग सतर्क हो जाइए, क्योंकि आप लोगों के साथ भी अगर कन्वर्सन करते हैं तो ये चीज़ हो सकता है।
आज की इस वीडियो में तो बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंट्स करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि ऑटोमोबाइल से रिलेटेड ऐसे ही बहुत सारा इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स आपको हमारे इस चैनल पर ही मिलता रहेगा। जय हिंद, जय भारत।